फाइनली one piece के मांगा चैप्टर 1061 के स्पॉयलर्स आ चुके हैं। और देखो ये स्पॉइलर ज्यादा बड़े नहीं है, लेकिन जो स्पॉइलर आए हैं ना ये छोटे से भाई बहुत ज्यादा धमाका करके जाते हैं। वैसे जो लोग सिर्फ मांगा चैप्टर को रीड करना प्रिफर करते हैं वो लोग इस वीडियो से दूर रहना, पहले स्पॉइलर वार्निंग दे देता हूं, वरना फिर कमेंट बॉक्स में कुछ लोग लिखते हैं कि भाई स्पॉइलर मिल गया। खैर चलो बात करते हैं स्पॉइलर की। सबसे पहले तो चैप्टर का टाइटल निकल के आता है जो कि होने वाला है Egghead, the island of the future. अब ये टाइटल क्यों रखा गया है नेक्स्ट स्पॉइलर पे तुमको मालूम पड़ जाएगा, इस वजह से सीधे हम लोग नेक्स्ट स्पॉइलर की तरफ बढ़ते हैं। The straw hat gang sail to Egghead island of the future that belong to Vegapunk. ये आइलैंड जो है वेगापंक से बिलोंग करता है, मतलब यहाँ पर हमें वेगापंक देखने को मिलने वाला है। साथ ही साथ यहाँ पर हमें वेगापंक के आविष्कार भी काफी ज्यादा मात्रा में देखने को मिलेंगे और ये आइलैंड बर्फीला टाइप का तो हो गई। In the base of the marine near the island are the children of Punk Hazard, Tashigi and some members of the sword. अब देखो ये तीसरा जो स्पॉइलर है ना ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर हमें पता चलता है वो पंक हजार्ड वाले बच्चों को लेकर के कि आखिर उनका क्या हुआ। हमें याद है पंक हजार्ड के एंड में क्या हुआ था, तासागी ने रिस्पॉन्सिबिलिटी लिया था। तो यहाँ पर हमें पता चलता है कि उसी आइलैंड के सामने मरीन का एक बेस है जहां पर उन बच्चों को रखा गया है और वहां पर तासागी के साथ साथ स्वॉर्ड के भी कुछ मेंबर्स हैं। तो यहाँ पर हमें हो सकता है स्वॉर्ड के बारे में भी जानने को मिले आने वाले चैप्टर्स में। इस चैप्टर में ज्यादा पता नहीं चलेगा, हाँ हो सकता है कुछ कैरेक्टर्स के हमें चेहरे दिखाए जाएं। Fourth number spoiler, Helmeppo wants to borrow the seraphim to save Koby. यहाँ पर हमें हेलमेपो भी देखने को मिलेगा और वो सेराफिम को लेने वाला है because वो कुबी को बचाना चाहता है। अब देखो जिस हिसाब से मैंने वीडियो में बोला था, हो सकता है ब्लैक बियर्ड को सेराफिम भी चाहिए, तो यहाँ पर ब्लैक बियर्ड का प्लान कामयाब होता हुआ नजर आ रहा है। पर देखते हैं यार वो क्या लेना चाहता है। यहाँ पर चलो एक और बात तो पता चल गया कि यहाँ पर बहुत सारे सेराफिम्स हो सकते हैं। जिस तरह से पीएक्स वाले जो रोबोट्स थे उनको बनाया गया था, उसी तरह से सेराफिम भी बहुत सारे होंगे। और इतने सारे अगर सेराफिम होते हैं ना तो भाई सच्ची में यार ये वॉरलॉर्ड्स को रिप्लेस कर सकते हैं। हाँ हॉकाई का गारंटी नहीं दे सकता because Hawkeye एक नेक्स्ट लेवल स्वॉर्ड्समैन है। फिफ्थ स्पॉइलर, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है सारे स्पॉयलर्स में। Luffy, Jinbe, Chopper and Bonney are separated from the rest of the gang, मतलब सब अलग-अलग हो जाते हैं। At the end of the chapter a girl appears who says that she is Vegapunk. इस बारे में मैं क्या ही बोलूं। देखो मैं पर्सनली चाहता था कि ज्वेलरी बॉनी जो है वेगापंक निकले तो बहुत सारी चीजें जो है हमें पता चलेंगी, लेकिन फिर मेरे दिमाग में एक और चीज भी ख्याल में आया कि ज्वेलरी बॉनी ने जब कुमा को देखा था उस बहुत ही गंदे हालत में, तब उसका रिएक्शन कुछ अलग ही था। तो ये निकल के आता है कि वो वेगापंक नहीं हो सकती। और जिस हिसाब से ये बच्ची निकल के आई है, यहाँ पर ये पॉसिबिलिटी है कि ज्वेलरी बॉनी ने गुस्से में आकर के वेगापंक को छोटी बच्ची में बदल दिया होगा। प्लस यहाँ पर हमें वेगापंक का जेंडर भी मालूम होता है कि वो एक फीमेल है, और जितने लोग यार मेल समझ रहे थे उनका तो कट गया। अब देखो वेगापंक के अपीयर होने से क्या-क्या चीजें मालूम पड़ती हैं। देखो यार एक बात तो साफ साफ पता चल गया हमें, इसी छोटे मोटे आर्क के अंदर, इस आइलैंड वाले के अंदर ही हमें डेविल फ्रूट के बारे में पता चलेगा और बहुत सारी चीजें पता चलेंगी। ओडा से एक बार इंटरव्यू में पूछा गया था डेविल फ्रूट को लेकर के, तो वहां पर उन्होंने कहा था कि फ्यूचर में एक डॉक्टर आएगा जो कि सारा कुछ इसका कॉन्सेप्ट समझा के जाएगा। तो यहां पर हो सकता है कि डॉक्टर वेगापंक ही वो हो। अब देखो यार इस बात पे मेरे को 99.9% श्योरिटी है कि ओडा इसी सिचुएशन की बात कर रहे होंगे। ज्वेलरी बॉनी के तरफ से तो इस स्पॉइलर में या अभी तक कंफर्म नहीं किया गया है कि वही डॉक्टर वेगापंक है, लेकिन इस बच्ची ने बोला है तो इस हिसाब से हम लोग मान लेते हैं, मे बी हो सकता है। और एक बात, अगर ज्वेलरी बॉनी और डॉक्टर वेगापंक का रिश्ता कुछ निकलता है, हो सकता है दोनों बहनें हो, हो सकता है माँ बेटी हो, कुछ भी हो सकता है, कोई ना कोई अगर रिश्ता निकलता है तो यहाँ पर बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी ये निकल के आता है अकाइनो ने ज्वेलरी बॉनी को इसी वजह से छोड़ा होगा। साथ ही साथ एक और बात मैं कहूंगा, ज्वेलरी बॉनी को डॉक्टर वेगापंक का काम तो पसंद नहीं है, इतना तो हम सभी को पता है, और इन दोनों में रिलेशनशिप अगर है तो दोनों के बीच में बहुत ज्यादा झगड़े चलते होंगे। खैर इस बारे में ज्यादा मुझे कुछ नहीं कहना, जब चैप्टर आएगा और अच्छे से मालूम पड़ेगा यार, और डिटेल में हमें पता चल जाएगा कि आखिर लफड़ा क्या चल रहा है। वीडियो पसंद आया लाइक करना है करो, नहीं करना है मत करो, वो तुम्हारा मन है। पर अगर तुम इस चैनल पे नए आ गए हो और one piece के वीडियोस यार फ्यूचर में ऐसे ही देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना, और हाँ मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना मत भूलना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।